गुरु साहिब द्वारा मोह के मीठे प्रसार को अकाल पुरुष का आश्चर्य भरा कौतुक कहना हैरानी की बात नहीं, क्योंकि इसके बिना रचना का कार्य व्यवहार चल सकना असंभव है। जीवन के आरंभ से अंत तक हर कदम पर मोह का मीठा या लुभावना प्रसार दिखाई देता है। बिना मोह के माता बच्चे को जन्म नहीं दे सकती। मोह ममता में जकड़े माता पिता संतान के लिए क्या क्या नहीं करते। पुत्री पुत्र, माता पिता, सगे संबंधियों का मोह, जमीन जायदाद, पद प्राप्ति का मोह, कुल, जाति, संप्रदाय, कौम, धर्म, राष्ट्र के मोह में जकड़ा इंसान इनके लिए क्या कुछ नहीं करता। जिसके प्रति मोह होता है, जीव उसके लिए जान देने को तैयार हो जाता है और जिसके साथ मोह नहीं होता उसकी जान लेने को उतारू हो जाता है। भाव यह है कि प्रभु की रजा से माया द्वारा बिखेरा गया मोह का मीठा चोगा ही जीव को रचना के जाल में बांध कर रखने का मूल कारण है। गुरु अर्जुन देव जी का कथन है, एउ जी बहुत गर्भवासे, मोह मगन मीठ जोन फासे, इन माया त्रैगुण बस कीने, आपन मोह कटे कट दीने। मोह की मिठास में मस्त जीव अनेक प्रकार के कर्म करते हैं, जिसके कारण वे अनेक योनियों में भटकते रहते हैं। मोह की ये विष भरी मिठास हर हृदय में समाई हुई है। कह नानक मन चंचल चतुराई किनै न पाया। गुरु साहिब सावधान करते हैं, हे मन, तू इस चतुराई का शिकार ना हो कि तू माया के मोह और परमेश्वर के प्रेम का धर्म एक साथ निभा लेगा। रचना के मोह को प्राथमिकता दी जाए या परमेश्वर के प्रेम को। जीव की इस उलझन का समाधान गुरु साहिब अगली पौड़ी में करते हैं। ए मन प्यारिया, तू सदा सच संभाले, एह कुटुंब तू जे देखदा, ਚੱलै नाही तेरै नाले। साथ तेरै ਚੱलै नाही, तिस नाल क्यों चित लाइए। ऐसा कम मूले ना कीचै, जित अंत पछोताइए। सतगुरु का उपदेश सुन तू, होवै तेरै नाले। कह नानक मन प्यारे, तू सदा सच संभाले।
अर्थात हे प्यारे मन, तू सदा प्रभु रूपी सत्य को संभालने का उद्यम कर, यानी तू रचना का मोह त्याग कर प्रभु के साथ प्रेम कर। जो परिवार तू देख रहा है यह अंत समय तेरे साथ नहीं चलेगा। जब इसने चलते समय तेरे साथ नहीं चलना तो इसमें मन यानी चित्त क्यों लगाता है? इससे मोह क्यों करता है? ऐसा काम कभी नहीं करना चाहिए जिस कारण अंत में पछताना पड़े। तू सतगुरु के उपदेशानुसार सदा प्रभु रूपी सत्य से जुड़ा रह। केवल यही धन अंत समय तेरे साथ जा सकता है। गुरु साहिब कहते हैं, हे प्यारे मन, तू सदा प्रभु रूपी सत्य के साथ जुड़ा रह। ए मन प्यारिया, तू सदा सच संभाले, एह कुटुंब तुझे देखदा, चलै नाही तेरे नाले। गुरु साहिब समझाते हैं, मेरे प्यारे, प्रभु सच्चा है, वह अविनाशी है। तू प्रभु रूपी सत्य के बजाय झूठे मायामय संसार तथा इसकी शक्लों और पदार्थों के मोह में पड़ने की अज्ञानता से बच। साथ तेरा चलै नाही, तिस नाल क्यों चित लाइए, ऐसा काम मूले ना कीचै, जित अंत पछोताइए। गुरु साहिब प्रश्न करते हैं, भले मानस, तू उस चीज के मोह में क्यों फंसता है जो यहां से चलते समय तेरे साथ नहीं जा सकती? ऐसा काम कदापि नहीं करना चाहिए जिस कारण अंत में पछताना पड़े। गुरु नानक साहिब की वाणी है, जित सेविए सुख पाइए, सो साहिब सदा संभालिए, जित कीता पाइए अपना, सा काल बुरी क्यों घालिए, मंदा मूल न कीचई, दे लम्मी नदर निहालिए, ज्यों साहिब नाल न हारिए, ते वेहा पासा ढालिए, किछ लाहे ऊपर कालिए। आप फरमाते हैं कि जो भी काम करना है अंतिम समय को प्रधानता देकर करना है। ऐसा खेल नहीं खेलना चाहिए जिससे साहिब के दरबार में जीवन की बाजी हार जाएं। हमें प्रभु की भक्ति करनी चाहिए क्योंकि यही सच्चे सुख का वास्तविक साधन है। गुरु तेग बहादुर जी सांसारिक संबंधों की वास्तविकता बयान करते हुए कहते हैं, धन दारा संपत सगल जिन अपनी कर मान, इनमें कछ संगी नहीं नानक साची जान। संग सखा सब तज गए को न निभ्यो साथ, कहो नानक एह विपत में टेक एक रघुनाथ। अंत समय कौन साथ निभाता है?
नाम रह्यो, साधु रह्यो, रह्यो गुर गोबिंद, कहो नानक एह जगत में किन जप्यो गुरमंत। गुरु अर्जुन देव जी का कथन है, नानक कच्चड़ियां स्यों तोड़, ढूंढ सज्जन संत पक्कियां, ओए जीवंदे विछड़े, ओए मोया ना जाही छोड़। सतगुरु का उपदेश सुन तू, होवै तेरै नाले, कहे नानक मन प्यारे, तू सदा सच संभाले। मेरे प्यारे, तू सतगुरु के उपदेशानुसार प्रभु यानी नाम रूपी अविनाशी सत्य के साथ जुड़ जा, जो सदा तेरे साथ रहे। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, सिमरो सिमर सिमर सुख पावो, सास सास समाले, एह लोक परलोक संग सहाई, चत कत मोह रखवाले, गुर का बचन बसै जिय नाले, जल नहीं डूबै तस्कर नहीं लेवै, पाह न साकै जाले, निर्धन को धन अंधले को टिक, मात दूध जैसे बाले, सागर मह बोहित पायो हर नानक, करी कृपा किरपाले। अगम अगोचरा तेरा अंत न पाया, अंतो न पाया किनै तेरा, आपना आप तू जाणै, जी जंत सब खेल तेरा, क्या को आख वखाणे, आखै तां वेखै सब तू है, जिन जगत उपाया, कहे नानक तू सदा अगम है, तेरा अंत न पाया। अर्थात हे प्रभु, तू मन बुद्धि की पहुंच से परे है, इंद्रियों द्वारा भी तेरा ज्ञान नहीं हो सकता, तेरा अंत नहीं पाया जा सकता। हे प्रभु, किसी ने कभी तेरा अंत नहीं पाया। तू कैसा है इसे तेरे सिवाय अन्य कोई नहीं जानता। यह रचना और इसके जीव जंतु सब तेरा खेल हैं। किसमें ये सामर्थ्य है कि तेरे या तेरे खेल के बारे में कुछ कह सके? हे जगत को पैदा करने वाले जगदीश, कहने वाला भी तू है, देखने वाला भी तू है, जो कुछ है तू ही तू है, तेरे बिना और कुछ नहीं है। गुरु साहिब कहते हैं, हे प्रभु, तू सदा से अगम है, ना कभी कोई तेरा अंत पा सका है और ना ही पा सकेगा।
गुरु साहिब कहते हैं, हे प्रभु, तेरा अंत पा सकना असंभव है, तेरी महिमा बयान कर पाना असंभव है। तू अपनी महिमा स्वयं ही जानता है, तू सर्वशक्तिमान करता है। यह संसार और इसमें रह रहे सब जीव जंतु तेरा खेल हैं। सबसे बड़ा आश्चर्य यह है कि इतनी बड़ी और रंग बिरंगी सृष्टि उत्पन्न करके तू उसके कण कण में समा गया है। जो कोई देखता है तेरी शक्ति से देखता है, जो कोई सुनता है तेरी शक्ति से सुनता है। बाहर से देखने पर इस सृष्टि में अनंत प्रकार के जीव दिखाई देते हैं, परंतु वास्तव में उनमें स्वयं तू ही सक्रिय है। मेरे साहिब, नाटक भी तू है, खेलने वाला भी तू है। धन्य है तू और धन्य है तेरी आश्चर्यजनक लीला। गुरु नानक साहिब की वाणी है, ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ, ਕੋਇ ਨਾ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੇਤਾ ਕੇਵਡ ਚੀਰਾ। सब सुरती मिल सुरत कमाई, सब कीमत मिल कीमत पाई। ज्ञानी ध्यानी गुर गुर हाई, कहण न जाई तेरी तिल वड्याई। हे मेरे बड़े से बड़े साहिब, तेरा अंत पाना असंभव है। तू गहरे से गहरा है, गंभीर से गंभीर है। तू गुणों का अथाह भंडार है। साधारण जीव ही नहीं, बड़े से बड़े ज्ञानी और गुरु पीर भी तेरी महिमा बयान नहीं कर सकते। इसी भाव को आपने एक अन्य स्थान पर भी प्रकट किया है। आखण वाला क्या बेचारा, सिफती भरे तेरे भंडारा। गुरु साहिबान अनेक प्रकार से कुल मालिक की महिमा की ओर हमारा ध्यान खींचते हैं। आप हमारे अंदर उसका प्रेम और विश्वास पैदा करना चाहते हैं ताकि हम झूठी दुनिया के झूठे मोह से मुक्त होकर सच्चे प्रभु के सच्चे प्रेम में परिपक्व हो सकें। सुर नर मुनि जन अमृत खोज दे, सो अमृत गुर ते पाया। पाया अमृत गुर कृपा कीनी, सच्चा मन वसाया। जी जंत सब तुध उपाए, इक वेख परसन आया। लब लोभ अहंकार चूका, सतगुरु भला पाया। कहै नानक जिसनो आप तुठा, तिन अमृत गुर ते पाया। अर्थात देवता, मनुष्य और ऋषि मुनि।
जिस अमृत को ढूंढ रहे हैं, वह अमृत गुरु से प्राप्त हुआ है। गुरु की कृपा से सच्चा नाम मन में बस गया है। हे प्रभु, सब जीव जंतु तेरे ही पैदा किए हुए हैं, परंतु इनमें से कोई विरला जीव ही अंतर में सतगुरु के नूरी स्वरूप के दर्शन पाता है। इस प्रकार जो शिष्य सतगुरु की शरण में आ जाता है, उसके लोभ, मोह, अहंकार का नाश हो जाता है और उसे सतगुरु प्यारा लगने लगता है। गुरु साहिब कहते हैं, जिस पर प्रभु प्रसन्न होता है, उसे ही गुरु से अमृत की दात प्राप्त होती है। सुर नर मुनि जन अमृत खोज दे, सो अमृत गुर ते पाया। पाया अमृत गुर कृपा कीनी, सच्चा मन वसाया। गुरु साहिब प्रभु के नाम रूपी अमृत का गुणगान करते हुए कहते हैं कि साधारण जीव का तो क्या कहना, बड़े बड़े ऋषि मुनि और देवी देवता भी अपने बल बुद्धि द्वारा उस अमृत को खोज रहे हैं, लेकिन उस तक नहीं पहुंच सकते। वह अमृत जिसे भी मिलता है, सतगुरु की कृपा द्वारा मिलता है। मन में उस सच्चे प्रभु और उसके सच्चे नाम से प्रेम भी सतगुरु की कृपा द्वारा ही पैदा होता है। गुरु अंगद देव जी की वाणी है, जिन वड्याई तेरे नाम की, ते रते मन माहे, नानक अमृत एक है, दूजा अमृत नाहे। नानक अमृत मनै माहे, पाइये गुर प्रसाद, तिन्नी पीता रंग स्यों, जिन को लिखिया आद। इसी प्रकार Guru Amar Das जी का कथन है, गुर का शब्द अमृत है, जित पीतै तिख जाए, एह मन साचा सच रता, सच्चे रहया समाए। मन की हर प्रकार की भूख को शांत करने वाला और सच्चे प्रभु के साथ मिलाप का सौभाग्य प्रदान करने वाला अमृत प्रभु का शब्द यानी नाम है। आप कहते हैं, अंदर अमृत भरपूर है, चाख्या साध जापै, जिन चाख्या से निरभौ भए, से हर रस त्रापै, हर किरपा धार पियाया, फिर काल न व्यापै। मन में प्रश्न उत्पन्न होता है कि शरीर में वह अमृत कहाँ है और मिलता कैसे है। गुरु रामदास जी की वाणी है, नौ दरवाज नवें दर फीके, रस अमृत दसवें चुईजै। शरीर के नौ द्वारों, दो आंखों, दो कानों, दो नासिकाओं, मुंह और मल मूत्र के दो स्थानों द्वारा मिलने वाले स्वाद कच्चे, फीके और झूठे हैं। सच्चे रस से भरपूर अमृत आंखों से ऊपर दसवें द्वार में बरस रहा है। आप कहते हैं, अमृत रस सतगुरु चुआया, दसवें द्वार प्रगट होए आया। तह अनहद शब्द वजह तुन बाणी, सहजे सहज समाई है। गुरु साहिब समझा रहे हैं कि अनहद शब्द रूपी वाणी की ध्वनि दसवें द्वार में बज रही है। सतगुरु की दया से ध्यान दसवें द्वार में एकाग्र और स्थिर करके वहां बरस रहा नाम रूपी अमृत पी लिया जाए तो आवागमन से छुटकारा मिल जाता है और सहज सुख की प्राप्ति हो जाती है। जी जंत सब तुद उपाए, एक वेख परसण आया, लब लोभ अहंकार चूका, सतगुरु भला पाया। कह नानक जिसनो आप तुठा, तिन अमृत गुर ते पाया। गुरु साहिब कहते हैं, हे प्रभु, संसार के सब जीव तूने स्वयं पैदा किए हैं, परंतु ऐसे भाग्यशाली जीव विरले हैं जो सदगुरु की शरण प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। जिन भाग्यशाली जीवों को सदगुरु अच्छा लगता है, भाव प्यारा लगता है, उन्हें क्या लाभ होता है? अंदर से उन्हें नाम का अमृत प्राप्त होता है, जिसके फलस्वरूप उन्हें काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार रूपी विकारों से मुक्ति मिल जाती है। उनका मन निर्मल हो जाता है और उनकी कर्मों, संस्कारों, इच्छाओं, तृष्णाओं की मैल साफ हो जाती है। ऐसे भाग्यशाली जीव पूर्ण रूप से निर्मल होकर प्रभु के साथ मिलाप करने के योग्य बन जाते हैं। भगतां की चाल निराली, चाला निराली भगतां केरी, बिखम मार्ग चलना, लब लोभ अहंकार तज तृष्णा, बहुत नाही बोलना। खन्नियो तिखी वालों निक्की, एत मार्ग जाना, गुर प्रसादी जिनी आप तजिया, हर वासना समाणी, कह नानक चाल भगतां जुगो जुग निराली। अर्थात प्रभु के भक्तों की रहनी अलग तरह की होती है। प्रभु के भक्तों को बहुत कठिन मार्ग पर चलना पड़ता है।
वे लोभ, मोह, अहंकार और तृष्णा को त्याग देते हैं। वे अधिक बोलने और वाद विवाद में पड़ना पसंद नहीं करते। प्रभु के भक्तों को तलवार की धार से तीखे और बाल से भी सूक्ष्म रास्ते पर चलना पड़ता है। गुरु की कृपा से जो आपा भाव यानी खुदी का त्याग कर देते हैं, उनके अंदर प्रभु का प्रेम समा जाता है। गुरु साहिब कहते हैं, युगों युगों से प्रभु के भक्तों की रहनी न्यारी रही है और न्यारी रहेगी। भगतां की चाल निराली, चाला निराली भगतां केरी, बिखम मार्ग चलना, लब लोभ अहंकार तज तृष्णा, बहुत नाही बोलना। गुरु साहिब समझाते हैं कि प्रभु के भक्तों की सोच और रहनी आम सांसारिक लोगों से बिल्कुल अलग होती है। सांसारिक लोगों के मन में दुनियावी शक्लों पदार्थों की प्रबल लालसा होती है, जिसके अधीन वे बार बार विषय विकारों की तरफ दौड़ते हैं। प्रभु के भक्त मुक्ति के कठिन रास्ते पर चलते हैं। वे काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार रूपी वासनाओं से ऊपर उठ जाते हैं। प्रभु के भक्त अपनी बड़ाई की डींगे नहीं हाँकते। उनके मन में जगत की तृष्णा के बजाय प्रभु का प्रेम समा जाता है। उनके अंदर संयम, संतोष और नम्रता का निवास हो जाता है। गुरु नानक साहिब की वाणी है, सेव कीती संतोखी जिन्नी सच्चो सच ते आया, ओनी मंदै पैर न रखियो कर सुकृत धर्म कमाया, ओनी दुनिया तोड़े बंधना अन्न पानी थोड़ा खाया, तू बख्शीसी अगला नित देवै चढ़ै सवाया, वड्याई वड्डा पाया। प्रभु के भक्त मन में सब्र संतोष धारण करके भक्ति करते हैं। वे विषय विकारों से दूर रहते हैं। वे अधर्म के नहीं बल्कि धर्म के मार्ग पर चलते हैं। थोड़ा खाना, थोड़ा सोना और थोड़ा बोलना उनका स्वभाव बन जाता है। प्रभु की दया से वे सदा प्रभु की भक्ति के रंग में रंगे रहते हैं। खन्नियों तिखी वालों निक्की एत मार्ग जाना, उनका मार्ग तलवार की धार से भी तीखा और बाल से भी सूक्ष्म होता है। उस कठिन मार्ग पर चलना आसान कार्य नहीं। बाबा फरीद की वाणी है, वाट हमारी खरी उडीणी, खन्यो तिखी बहुत पीणी, उस ऊपर है मार्ग मेरा, शेख फरीदा पंथ संहार सवेरा। खुदा की इबादत कठिन मार्ग है। यह तलवार की धार से भी तीखा और बाल से भी बारीक रास्ता है। इस मार्ग पर पूरी सावधानी के साथ जल्दी चलने का प्रयत्न करना चाहिए। गुर प्रसादी जिनी आप तजया हर वासना समाणी, कह नानक चाल भगतां जुगो जुग निराली। गुरु साहिब कहते हैं कि सदगुरु की कृपा से जो भक्त आपा भाव त्याग देते हैं और अहंकार का नाश कर लेते हैं, उनके अंदर प्रभु का सच्चा प्रेम समा जाता है। उनके हृदय में केवल प्रभु के दर्शनों की इच्छा बाकी रह जाती है। उनका ध्यान संसार की ओर से ही नहीं, बल्कि शरीर और इसके भोगों की ओर से भी सदा के लिए हट जाता है। प्रभु के ऐसे भक्तों की वृत्ति माया के पुजारियों से अलग होती है तथा उनकी रहनी भी साधारण सांसारिक लोगों से अलग होती है। प्रभु के भक्तों का आदर्श प्रभु का मिलाप है। गुरु साहिब सावधान करते हैं कि केवल आदर्श या उद्देश्य ठीक होना ही काफी नहीं, इसके साथ रहनी, करनी और उद्यम की दिशा भी ठीक होनी चाहिए। ज्यों तू चलाइए तिव चलै स्वामी, होर क्या जाना गुण तेरे। जिव तू चलाइए तिवै चलै, जिन्ना मार्ग पावे। कर किरपा जिन नाम लाइए, से हर हर सदा ध्यावे। जिसनो कथा सुनाइए अपनी, से गुरद्वारे सुख पावे। कहे नानक सच्चे साहिब, ज्यों भावै तिवै चलावे। अर्थात हे स्वामी, मैं तेरे और गुण क्या जान सकता हूँ। बस इतना कहा जा सकता है कि जैसे तू चलाता है वैसे ही सब जीव चलते हैं। तू जिन्हें जिस रास्ते पर चलाता है वे उसी रास्ते पर चलते हैं। तू कृपा करके जिन्हें अपने नाम के साथ जोड़ लेता है वे फिर हर ओर से अपना ख्याल हटाकर सदा तुझ में तथा तेरे नाम में लवलीन रहते हैं। हे प्रभु, जिन्हें तू अपना ज्ञान देता है वही सतगुरु की शरण प्राप्त करके सच्चा सुख प्राप्त करते हैं।
हे सच्चे साहिब, तुझे जैसे अच्छा लगता है, तू उसी तरह से जीवों को चलाता है। ज्यों तू चलाइए तिव चलै स्वामी, होर क्या जाना गुण तेरे। जिव तू चलाइए तिवै चलै, जिना मार्ग पावे। गुरु साहिब फरमाते हैं, हे मेरे मालिक, मुझ में तेरे गुणों को बयान कर सकने का सामर्थ्य नहीं है। मैं केवल इतना ही कह सकता हूं कि जगत में तेरे पैदा किए हुए जीव उसी तरह से चलते हैं जिस तरह से तू उन्हें चलाता है। जो माया के मोह के शिकार हैं और बहिर्मुखी भक्ति के रास्ते पर भटकते फिरते हैं, वे भी तेरी रजा के अनुसार ही ऐसा कर रहे हैं। जिन्हें तू स्वयं अपने मिलाप के सच्चे मार्ग पर डाल देता है, वे उस मार्ग पर चलना शुरू कर देते हैं। इस संदर्भ में गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, मार्ग प्रभ का हर किया संतन संग जाता, मार्ग प्रभ को संत बताइयो, दृढ़ी नानक दास भगत हर जसुआ। प्रभु प्राप्ति का मार्ग प्रभु द्वारा बनाया हुआ है। इस मार्ग पर वही चलता है जिसे प्रभु स्वयं चलाता है। जो कोई इस मार्ग पर चलता है, संत महात्माओं की दया और सहायता से चलता है। पूर्ण संत के बिना किसी को इस मार्ग का ज्ञान नहीं होता और ना ही कोई अपने बल से इस मार्ग पर चल सकता है। कर किरपा जिन नाम लाइए, से हर हर सदा ते आवे। जिसनो कथा सुनाइए अपनी, से गुरद्वारै सुख पावे। कहे नानक सच्चे साहिब, ज्यों भावै तिवै चलावे। जो गुरु के उपदेशानुसार नाम मार्ग पर चलना शुरू कर देता है, वह आनंद रूप प्रभु के साथ मिलकर आनंद रूप हो जाता है। Guru Amar Das जी की वाणी है, नावै जेवड होर धन नाही कोए, जिसनु बख्शे साचा सोए। सब नावै ਨੂੰ ਲੋਚਦੀ, ਜਿਸ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਸੋ ਪਾਏ। ਬਿਨ ਨਾਵੈ ਸਭ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਸੁਖ ਤਿਸ ਜਿਸ ਮਨ ਵਸਾਏ। इस जग में नाम अलभ है, गुरमुख वसै मन आए। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, सुख निधान नाम प्रभ तुमरा, ए अबिनासी मंत्र लियो। कर किरपा मोहे सतगुर दीना, ताप संताप मेरा बैर गियो। आप फरमाते हैं, अंतर अलख न जाई लखिया, नाम रतन लै गुज्जा रखिया। अगम अगोचर सब ते ऊंचा, गुर कै शब्द लखावणिया। हਉ वारी जियो वारी, कल मह नाम सुनावणिया।
आप प्रभु और नाम पद को समान अर्थों में प्रयोग कर रहे हैं। आप कहते हैं कि प्रभु यानी नाम रूपी अमूल्य हीरा अंदर ही है, पर वह गुप्त है, वह सतगुरु की दया से प्राप्त होता है। ए सोहला शब्द सुहावा, शब्दों सुहावा सदा सोहला, सतगुरु सुनाया, ए तिन कै मन वसिया, जिन धुरों लिखिया आया। इक फिरै कनेरे करै गल्लां, गल्ली किनै न पाया, कह नानक शब्द सोहला, सतगुरु सुनाया। अर्थात प्रभु का शब्द सुंदर गीत है। यह प्रभु की स्तुति का अनादि सुहावना गीत है जो सतगुरु ने सुनाया है। शब्द रूपी यह सुंदर गीत केवल उनके मन में बसता है जिनके भाग्य में प्रभु ने धुर से लिखा होता है। अनेक लोग जगह जगह भटक रहे हैं और प्रभु की महिमा या भक्ति के बारे में अनेक प्रकार की बातें करते हैं, पर शब्द रूपी यह सुंदर सोहिला बातों से प्राप्त नहीं होता। शब्द रूपी सोहिला केवल वही सुनते हैं जिन्हें सदगुरु दया करके सुनाता है। ए सोहला शब्द सुहावा, शब्दों सुहावा सदा सोहला सतगुरु सुनाया। शब्द का सोहिला हर जीव के अंदर है। वर्तमान अवस्था में जीव का ध्यान बाहर फैला हुआ है। सतगुरु जीव को अंतर में ध्यान स्थिर करने और लिव को शब्द के सोहले के साथ जोड़ने की युक्ति समझा देते हैं। इस तरह वह गुप्त सोहिला प्रकट हो जाता है, जिससे हृदय में अपार आनंद भर जाता है। ए तिन कै मन वसिया, जिन तुरों लिखिया आया। शब्द का सुखदाई सोहिला केवल उनके हृदय में प्रकट होता है, जिनके भाग्य में उस दयालु दाता ने धुर से लिखा होता है। गुरु साहिब ने इस भाव को पांचवी पौड़ी में भी प्रकट किया है। तुर करम पाया तुद जिन को से नाम हर कै लागे, कह नानक तह सुख हुआ तित कर अनहद वाजे। इक फिरै कनेरे करै गल्लां, गल्ली किनै न पाया। गुरु साहिब कहते हैं कि अनगिनत लोग ग्रंथों और शास्त्रों से पढ़ी सुनी बातों के आधार पर शब्द यानी नाम के बारे में अनेक प्रकार की कथा वार्ता सुनाते हैं, पर उन्हें उस अगम शब्द के बारे में कोई निजी अनुभव नहीं होता। वह स्वयं अंदर से शब्द का दिव्य संगीत सुने बिना ही बढ़ चढ़कर बातें करते रहते हैं। कह नानक शब्द सोयला सतगुरु सुनाया।
शब्द रूपी सोहले की समझ सतगुरु से प्राप्त होती है। Guru Amar Das जी ने वाणी के एक अन्य प्रसंग में यही भाव इस प्रकार प्रकट किया है। गुर शब्दे राता सहजे माता, नाम मन वसाए, नानक तिन का सद ही सोहला, जे सतगुर सेव समाए। पवित्र होए से जना जिनी हर ध्याया, हर ध्याया पवित्र होए गुरमुख जिनी ध्याया। पवित्र माता पिता कुटुंब सहित स्यों, पवित्र संगत सबाया। कहंदे पवित्र सुणदे पवित्र, से पवित्र जिनी मन वसाया। कहै नानक से पवित्र जिनी गुरमुख हर हर ध्याया। अर्थात जो हरि भक्त हरि का ध्यान करते हैं वे पवित्र हो जाते हैं। जो गुरुमुख के उपदेशानुसार हरि में ध्यान लगाते हैं वे निर्मल होकर हरि में लवलीन हो जाते हैं। वे ना केवल स्वयं निर्मल होते हैं बल्कि उनके माता पिता, सगे संबंधी और उनकी संगति करने वाले अनेक लोग भी उनकी तरह सतगुरु के उपदेश से जुड़कर पवित्र हो जाते हैं। जो गुरुमुख शब्द रूपी सोहला भाव मंगल में गीत सुनते हैं वे भी पवित्र हैं। जो उस सोहले को सुनकर उसका संदेश देते हैं वे भी पवित्र हैं। जो कोई भी उस सोहले को मन में बसा लेता है वह निर्मल हो जाता है। गुरु साहिब फरमाते हैं, वे लोग अवश्य पवित्र हो जाते हैं जो गुरुमुखों के उपदेशानुसार प्रभु और उसके नाम में लीन हो जाते हैं। पवित्र होए से जना जिनी हर ध्याया, हर ध्याया पवित्र होए गुरमुख जिनी ध्याया। गुरु साहिब समझाते हैं कि सतगुरु की कृपा से हरि की पूजा भक्ति करने वाले जीव धन्य हैं। सतगुरु की समझाई युक्ति के अनुसार शब्द के साथ लिव जोड़ने वाले साधकों की आत्मा पूरी तरह से निर्मल हो जाती है। पवित्र माता पिता कुटुंब सहित स्यों पवित्र संगत सबाया। ऐसे भाग्यशाली प्रभु भक्तों के माता पिता धन्य हैं। उनके मित्र, संबंधी और उनसे प्रेरणा लेकर सच्ची प्रभु भक्ति में लगने वाले संगी साथी भी धन्य हैं। कहंदे पवित्र सुणदे पवित्र से पवित्र जिनी मन वसाया। कहै नानक से पवित्र जिनी गुरमुख हर हर ध्याया। गुरु साहिब कहते हैं कि सतगुरु की समझाई युक्ति के अनुसार शब्द को मन में बसाने वाले और शब्द की महिमा बताने वाले गुरमुख भी निर्मल हैं।
उनसे शब्द की महिमा सुनकर शब्द के अभ्यास की ओर प्रेरित होने वाले जिज्ञासु भी शब्द के अभ्यास द्वारा निर्मल हो जाते हैं। गुरु साहिब ने इस भाव को इस तरह से प्रकट किया है, तू आप निर्मल तेरे जन है निर्मल, गुर कै शब्द विचारे, नानक तिन कै सद बलिहारै, राम नाम उर धारे। शब्दे मन तन निर्मल होआ, हर वस्या मन आई, शब्द गुर दाता जित मन राता, हर स्यों रहया समाई। कर्मी सहज न ऊपजै, विण सहजै सहसा न जाए, नह जाए सहसा कितै संजम, रहे कर्म कमाए। सहसै ज्यों मलीन है, कित संजम धोता जाए। मन धोवो शब्द लागो, हर स्यों रहो चित लाए। कहै नानक गुर प्रसादी सहज उपजै, एह सहसा इव जाए। अर्थात मनुष्य अपने यत्न द्वारा सहज अवस्था प्राप्त नहीं कर सकता और सहज अवस्था प्राप्त किए बिना संशय, भ्रम या अज्ञानता का नाश नहीं होता। चाहे जितने कर्म, धर्म और अन्य साधन अपना लिए जाएं, उनके द्वारा संशय या अज्ञानता से छुटकारा नहीं मिलता। गुरु साहिब कहते हैं कि शब्द के साथ जुड़कर यानी शब्द के अभ्यास द्वारा मन को निर्मल कर लो और सुरत को हरि में लीन कर दो। जब गुरु की कृपा द्वारा शब्द के अभ्यास से मन निर्मल हो जाता है और आत्मा हरि में समा जाती है तो सहज अवस्था प्राप्त हो जाती है और इस प्रकार संशय, भ्रम तथा अज्ञानता का नाश हो जाता है। कर्मी सहज न उपजै, विण सहजै सहसा न जाए, नह जाए सहसा कितै संजम, रहे कर्म कमाए। गुरु साहिब कहते हैं, नाम के मार्ग द्वारा प्राप्त होने वाली सहज अवस्था परिवर्तन, विनाश और मृत्यु से परे है। यह निश्चल, अडोल, अखंड, अभंग, परिवर्तन रहित अवस्था हर प्रकार के द्वैत या अनेकता और इससे उत्पन्न होने वाले इंद्रिय दुख सुख से ऊपर है। गुरु साहिब के कहने का भाव है कि जब तक शब्द के साथ लिव नहीं जुड़ती, तब तक इंसान सत्य के बारे में दुविधा में रहता है। ग्रंथों और शास्त्रों में नाम के अभ्यास की जितनी चाहे महिमा पढ़ ली जाए, मन में इस साधन के सही होने का पक्का विश्वास केवल निजी अनुभव द्वारा ही प्राप्त होता है। सहज की प्राप्ति का अर्थ प्रभु की प्राप्ति है।
मनुष्य का अपनी बल बुद्धि द्वारा सर्वशक्तिमान और सर्वज्ञाता प्रभु के साथ मिलाप कर पाना असंभव है। वाणी के अधिकतर प्रसंगों में बताया गया है कि सतगुरु भी प्रभु का रूप होता है और नाम जिसके द्वारा सहज की प्राप्ति होती है, यह भी प्रभु का रूप है। प्रभु की प्राप्ति उसकी दया से सतगुरु और नाम द्वारा होती है। दूसरे शब्दों में, प्रभु की दया सतगुरु और नाम के रूप में कार्यशील होकर प्रभु की प्राप्ति का साधन बनती है। सह सह जियो मलिन है, कित संयम धोता जाए, मन धोवो शब्द लागो, हर स्यों रहो चित लाए। कह नानक गुर प्रसादी सहज उपजै, ए सहसा इव जाए। गुरु साहिब प्रश्न करते हैं कि संशय, भ्रम और अज्ञानता की मैल से दूषित हो चुका जीव कैसे साफ हो सकता है? आप अपने प्रश्न का खुद ही उत्तर देते हैं कि संशय, भ्रम और अज्ञानता का नाश आत्मा को शब्द के अमृत में स्नान करवाने से होता है। सतगुरु की समझाई युक्ति के अनुसार जब आत्मा शब्द के साथ जुड़ जाती है तो इसको सहज अवस्था प्राप्त हो जाती है। सहज अवस्था चौथे पद में पहुंचकर परमेश्वर से मिलाप करने पर प्राप्त होती है। कुदरती तौर पर उस अवस्था में पहुंचकर जीव को परम तत्व का ज्ञान हो जाता है और वह हर प्रकार के संशय और भ्रम से मुक्त हो जाता है। गुरु साहिब वाणी के एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, त्रैगुण सभा तात है, दूजा भाव विकार, पंडित पढ़ै बंधन मोह बांधा, नह बूझै बिखिया प्यार, सतगुर मिलिए त्रिकुटी छूटै, चौथे पद मुक्त द्वार। तीनों गुणों तक की संपूर्ण रचना माया का विषैला पसारा है, जो मन में एक प्रभु के बजाय माया की अनेक शक्लों और पदार्थों का मोह पैदा करने का प्रमुख कारण है। यह माया का पसारा ही जीवात्मा को जन्म मरण के चक्कर के साथ बांध कर रखता है। जब हम सतगुरु के उपदेशानुसार नाम के साथ लिव जोड़कर त्रिकुटी से पार चले जाते हैं तो चौथे पद यानी सहज अवस्था में पहुंचकर मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं।
गुरु साहिब ने त्रिलोकी तक की संपूर्ण स्थूल और सूक्ष्म रचना को परिवर्तनशील और नाशवान माना है। जब तक हम त्रिलोकी की सीमा में हैं, तब तक परिवर्तन, विनाश और मृत्यु के दुख से आज़ाद होकर सहज सुख के देश यानी सचखंड में नहीं पहुँच सकते। त्रिलोकी के शिखर को संतों की भाषा में त्रिकुटी कहा गया है। इसे तीनों गुणों की गांठ वाली अवस्था कह लें या दूसरा रूहानी मंडल त्रिकुटी कह लें, एक ही बात है। गुरु नानक देव जी का कथन है, जप तप कर कर संयम थाकी, हट निग्रह नहीं पाइए, नानक सहज मिले जग जीवन, सतगुर बूझ बुझाइए। कह नानक गुर प्रसादी सहज उपजै, एह सहसा इव जाए। गुरु साहिब कहते हैं कि सहज अवस्था सतगुरु की दया द्वारा शब्द के साथ लिव जोड़ने से प्राप्त होती है। संशय का नाश भी शब्द के साथ लिव जोड़ने से होता है और मन में सच्चा प्रेम और पक्का विश्वास भी शब्द के साथ लिव जोड़ने से पैदा होता है। जियो मैले बाहरों निर्मल, बाहरों निर्मल जियो ता मैले, तिनी जन्म जुए हारिया, एह तिसना वड्डा रोग लगा, मरण मनो विसारिया। वेदां मह नाम उत्तम सो सुनै नाही, फिरै ज्यों बेतालिया। कहे नानक जिन सच तजिया, कूड़े लागे तिन जन्म जुए हारिया। अर्थात संसार के अधिकतर लोग ऐसे हैं जिनके मन और आत्मा मैले हैं, पर शरीर साफ सुथरे हैं। ऐसे लोग जो शारीरिक तौर पर निर्मल हैं परंतु अंदर से मैले हैं, समझो उन्होंने अपना मनुष्य जन्म जुए में हार दिया है। वे दुनियावी तृष्णा के भयानक रोग से पीड़ित हैं और उन्होंने मृत्यु को भी भुला दिया है। वेदों में सबसे उत्तम बात नाम की महिमा है। वे अज्ञानी लोग नाम के साथ तो लिव जोड़ते नहीं, भूतों की तरह यानी अन्य कर्म कांडों में भटकते रहते हैं। गुरु साहिब फरमाते हैं, जिन लोगों ने प्रभु या नाम रूपी सत्य को त्याग कर माया रूपी असत्य से मोह लगाया हुआ है, उन्होंने अपना अमूल्य जन्म जुए में हार दिया है। जियो मैले बाहरों निर्मल, बाहरों निर्मल जियो ता मैले, तिनी जन्म जुए हारिया।
गुरु साहिब ने पिछली पौड़ी में समझाया है कि मन की निर्मलता का साधन शब्द है। जुआरी अपनी ओर से अधिक पैसा जीतने के लिए दांव लगाता है, परंतु अपनी मल पूंजी भी गंवाकर बैठ जाता है। गुरु साहिब सावधान करते हैं कि जो लोग शब्द की साधना से मन की सफाई की ओर ध्यान देने के बजाय बाहरी सफाई में ही लगे रहते हैं, अपना दुर्लभ जन्म व्यर्थ गंवा देते हैं। आपका भाव है कि जो लोग हवन, यज्ञ आदि द्वारा वातावरण की शुद्धि और तीर्थों के स्नान से शरीर की शुद्धि में ही लगे रहते हैं, पर मन की शुद्धि की ओर ध्यान नहीं देते, अंत में पश्चाताप करते हैं। गुरु नानक साहिब की वाणी है, नावण चले तीर्थी मन खोटै तन चोर, इक पाउ लत्थी नातियां दुई पा चढ़ियस होर, बाहर धोती तूमड़ी अंदर विस निकोर, साध भले अणनातियां चोर से चोरां चोर। आप कहते हैं कि कड़वी तुम्बी को चाहे कितना भी पानी में धो लो, उसके अंदर की कड़वाहट दूर नहीं होती। इसी तरह तीर्थों पर स्नान करने से मन की मैल दूर नहीं होती, बल्कि अहंकार की मैल में वृद्धि हो जाती है। बुरी वृत्ति वाला व्यक्ति तीर्थों पर स्नान करने के बावजूद बुरा ही रहता है और निर्मल वृत्ति वाला व्यक्ति बिना बाहरी स्नान के भी निर्मल होता है। गुरु साहिब वाणी के एक अन्य प्रसंग में सावधान करते हैं, मन मैलै सब किछ मैला, तन धोतै मन हच्छा ना होए, ए जगत भरम भुलाया विरला बूझै कोए। गुरु रविदास जी की वाणी है, बाहर उदक पखारिए घट भीतर विविध विकार, सुध कवन पर होए बो सुच कुंचर विद व्यवहार। हाथी को दरिया में स्नान करवा दो, वह बाहर निकलकर शरीर पर मिट्टी डाल लेता है, उसका नहाना व्यर्थ चला जाता है। इसी प्रकार जब तक हृदय विकारों की मैल से भरा हुआ है, तीर्थों पर जाकर बार बार स्नान करने का भी कोई लाभ नहीं। एह तिसना वड्डा रोग लगा मरण मनो विसारिया। गुरु साहिब सावधान करते हैं कि बीमारी कुछ हो तथा इलाज कुछ और ही करते जाएं तो बीमारी से छुटकारा नहीं मिल सकता। आप कहते हैं कि इसी तरह हमें वास्तविक रोग तो आशा तृष्णा और जन्म मरण का है, परंतु इलाज शरीर की सफाई का करते जा रहे हैं। गुरु अर्जुन देव जी का शब्द है, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ राजन और भूमन ताकि तृष्ण न बूझी। तृष्णा बड़े बड़े राजाओं और भूपतियों की भी शांत नहीं हुई। वे माया के नशे में अंधे हो जाते हैं तथा उन्हें अपने वास्तविक लाभ हानि नजर नहीं आते। जिस तरह अग्नि में जितना अधिक ईंधन डालो, वह और अधिक भड़कती है। उसी तरह जितने अधिक भोग पदार्थ मिलते हैं, इन्हें पाने की तृष्णा और अधिक बढ़ती जाती है। जब तक प्रभु के साथ मिलाप नहीं होता, तृष्णा की अग्नि के शांत होने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। गुरुमुख जन सदगुरु की कृपा द्वारा प्रभु के अमूल्य नाम रूपी अमृत को पीते हैं, जो हर प्रकार की तृष्णाओं को शांत करके उन्हें सर्व सुखों का अधिकारी बना देती है। गुरु रामदास जी की वाणी है, नाम मिलै मन तृप्तिये, बिन नामै त्रिग जीवास। मन जब भी शांत होता है, नाम का अमृत पीकर होता है। वेदा मह नाम उत्तम सो सुनै नाही, फिरै ज्यों बेतालिया। तृष्णा और जन्म मरण के रोग का क्या इलाज है? आप कहते हैं कि वेदों में उपदेश दिया गया है कि इस रोग का इलाज नाम यानी शब्द है। लोग नाम के साथ लिव तो जोड़ते नहीं, मूर्खों या भूतों की तरह अनेक प्रकार के कर्म कांडों में भटकते रहते हैं। बेतालिया, बेताला उसे कहते हैं जो ताल से बेताल हो रहा हो। भाव वही है कि नाम के अभ्यास के बिना जो भी दूसरा प्रयत्न करते हैं, बेसुरा राग गाने के समान है। गुरु नानक साहिब का कथन है, ऋग कह रहया भरपूर, राम नाम देवा महसूर। ऋग्वेद सर्वव्यापक और सर्वश्रेष्ठ नाम की महिमा करता है। संत चरण दास जी की वाणी है, चार वेद किए व्यास ने, अर्थ विचार विचार, तामे निकसी भक्ति ही, राम नाम तत्सार। आप कहते हैं कि ऋषि वेद व्यास जी ने नाम भक्ति को ही वेदों का सार माना है। गोस्वामी तुलसीदास जी भी कहते हैं कि चारों युगों और चारों वेदों में नाम भक्ति का प्रभाव स्वीकार किया गया है। चहु जुग चहु श्रुति नाम प्रभाऊ। गुरु नानक साहिब का कथन है, सिमरत वेद पुराण पुकारन पोथियां, नाम बिना सब कूड़ गाली होछियां, नाम निधान अपार भगता मन वसै, जन्म मरण मोह दुख साधु संग नसै।
मोह बाद अहंकार सर पर रुन्निया, सुख न पायन मूल नाम विछुन्निया। गुरु साहिब कहते हैं कि स्मृतियाँ, वेद, पुराण और अन्य सब धर्म ग्रंथ सर्वसम्मति से नाम की महिमा कर रहे हैं। संसार के सब धर्म ग्रंथ उपदेश देते हैं कि नाम के बिना जो कुछ है कूड़, तुच्छ या व्यर्थ है। सर्व सुखों से भरपूर नाम का अपार भंडार भक्तों के मन में है। जो कोई साधु संतों की संगति द्वारा उस अमूल्य, अकथ, अनंत भंडार को प्राप्त कर लेता है, वह माया के भ्रम और आवागमन के बंधन से सदा के लिए मुक्त हो जाता है। आप चेतावनी देते हैं कि नाम विहीन लोग मनमत या अहंकार का शिकार होकर माया मोह द्वारा पैदा किए झगड़ों या झमेलों में ही उलझे रहते हैं। उन्हें अंत में अवश्य रोना और पछताना पड़ता है। उन्हें कभी सपने में भी सच्चा सुख नसीब नहीं हो सकता। कह नानक, जिन सच तजया, कूड़े लागे तिनी जन्म जुए हारिया। आप चेतावनी देते हैं कि जो लोग नाम रूपी सत्य को छोड़कर झूठे संसार के मोह में फंसे रहते हैं, उनका जन्म व्यर्थ व्यतीत हो जाता है। जी हो निर्मल, बाहरों निर्मल, बाहरों ता निर्मल, जियो निर्मल, सतगुर ते करनी कमाणी, कूड़ की सोए पहुंचै नाही, मनसा सच समाणी, जन्म रतन जिनी खट्टिया, भले से वणजारे, कह नानक जिन मन निर्मल, सदा रह गुर नाले। अर्थात धन्य हैं वे लोग जिन्होंने नाम के अभ्यास द्वारा मन और आत्मा को निर्मल कर लिया है। इसके फलस्वरूप उनकी रहनी भी निर्मल हो गई है। मन और आत्मा और रहनी करनी की निर्मलता प्राप्त करने की युक्ति सतगुरु से प्राप्त होती है। ऐसे भाग्यशाली लोगों की सुरत इस तरह सच्चे प्रभु में समाई रहती है कि माया की गंध भी उनके पास नहीं आ सकती। जिन्होंने मनुष्य जन्म पाकर प्रभु रूपी हीरा प्राप्त कर लिया है, वही सच्चे व्यापारी हैं। गुरु साहिब कहते हैं, जिनके मन निर्मल हो जाते हैं, वे सदा गुरु में समाये रहते हैं।
जी हो निर्मल बाहरों निर्मल, बाहरों ता निर्मल जियो निर्मल, सतगुर ते करनी कमाणी। पिछली पौड़ी वाले विचार को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि जिनका हृदय निर्मल हो गया है तथा मन से आशा तृष्णा और विषय विकारों की मैल निकल गई, वही पूरी तरह से निर्मल हैं। सतगुर ते करनी कमाणी। गुरु साहिब कहते हैं कि तन और मन जब भी निर्मल होते हैं, सतगुरु के उपदेशानुसार नाम का अभ्यास करने से होते हैं। जो भाग्यशाली जीव सतगुरु के उपदेशानुसार शब्द के साथ जुड़ जाते हैं, वे माया मोह के कूड़ से सदा के लिए मुक्त हो जाते हैं। कूड़ की सोए पहुंचै नाही, मनसा सच समाणी, जन्म रतन जिनी खट्टिया, भले से वणजारे। जिनकी सुरत अंदर शब्द के अमृत से स्नान कर लेती है, वे विषय विकारों, आशा तृष्णाओं, कर्म संस्कारों की मैल से सदा के लिए मुक्त हो जाते हैं। उनकी तृष्णा का नाश हो जाता है तथा वे प्रभु रूपी सत्य के प्रेम में लीन हो जाते हैं। जो भाग्यशाली जीव नाम रूपी सत्य का व्यापार करते हैं, वही सच्चे व्यापारी हैं और उनका ही मनुष्य जन्म सफल है। आप फरमाते हैं, एक सच वणंजै गुर शब्द प्यारे, आप तरह सगले कुल तारे, आए से परवान होए मिल प्रीतम सुख पावणिया। सच्चा सौदा हर नाम है, सच्चा वापारा राम, गुरमती हर नाम वणजिए, अतमोल अफारा राम। अतमोल अफारा सच वापारा, सच वापार लगे वड भागी। गुरु नानक साहिब का कथन है, सच्चा वखर नाम है सच्चा वापारा, लाहा नाम संसार है गुरमती विचारा। नाम ही सच्चा सौदा है, नाम का व्यापार ही सच्चा व्यापार है तथा इस व्यापार से ही सच्चा लाभ प्राप्त हो सकता है। कह नानक जिन मन निर्मल सदा रहें गुर नाले। गुरु साहिब दृढ़ता पूर्वक कहते हैं कि मन जब भी निर्मल होता है, सतगुरु के उपदेशानुसार नाम के अभ्यास द्वारा होता है। जो एक बार शब्द यानी नाम में समा जाते हैं, उनका सतगुरु का वियोग सदा के लिए दूर हो जाता है।
जे को सिख गुरु सेती सन्मुख होवै होवै ਤਾਂ सन्मुख सिख कोई, जियो रहै गुर नाले, गुर के चरण हृदय ते आए, अंतर आत्मै समाले, आप छड़ सदा रहै परणै, गुर बिन अवर न जाणै कोए, कहै नानक सुनो संतो, सो सिख सन्मुख होए। अर्थात जो शिष्य चाहता है कि वह सदा सतगुरु के समक्ष यानी सतगुरु के सामने रहे, उसे चाहिए कि वह सदा सतगुरु के ध्यान में मग्न रहे। उसे चाहिए कि हृदय में सतगुरु के चरण कमलों का ध्यान करे और अपनी आत्मा को सतगुरु में लीन कर ले। अपना आपा भाव त्याग कर सदा सतगुरु की शरण में रहे। वह इस तरह से सतगुरु के ध्यान में मग्न रहे कि उसे सतगुरु के सिवाय दूसरा कोई नजर ही ना आए। गुरु साहिब फरमाते हैं, हे संतो, मेरी बात ध्यान से सुनो कि ऐसा शिष्य सदा सतगुरु की हजूरी में रहता है। जे को सिख गुरु सेती सन्मुख होवै होवै ता सन्मुख सिख कोई, जियो रह गुर नाले। गुरु साहिब ने पिछली पौड़ी का अंत इस विचार से किया था, कह नानक जिन मन निर्मल सदा रह गुर नाले। मन में प्रश्न उत्पन्न होता है कि कोई शिष्य सदा गुरु के साथ कैसे रह सकता है। गुरु साहिब उत्तर देते हैं, जियो रह गुर नाले, सच्चा शिष्य शरीर द्वारा नहीं, सुरत यानी आत्मा द्वारा सदा गुरु के साथ रहता है। गुरु नानक साहिब ने शिष्य और गुरु के संबंध का रहस्य बहुत सुंदर ढंग से खोला है। आपका कथन है, शब्द गुरु सुरत धुन चेला, ना शरीर शिष्य है और ना ही शरीर गुरु है। सुरत शिष्य है और शब्द गुरु है। गुरु साहिब ने शब्द के साथ धुन पद जोड़ा है। आप ग्रंथों और शास्त्रों के लिखने, पढ़ने, बोलने और सुनने में आने वाले शब्द की ओर नहीं, बल्कि अंदर सुरत द्वारा ध्वनि के रूप में सुनाई देने वाले शब्द की ओर संकेत कर रहे हैं। आपने इस शब्द को अजप्पा जाप कहा है। आप कहते हैं, अजप्पा जाप न विसरै, आद जुगाद समाए। जब सुरत अंदर शब्द के अजप्पा जाप से जुड़ जाती है तो यह क्षण भर के लिए भी उससे अलग नहीं होती। सुरत रूपी शिष्य केवल शब्द रूपी गुरु की हजूरी में ही रह सकता है।
गुरु नानक साहेब और गुरु अमरदास जी शिष्य और गुरु की परिभाषा का वर्णन कर रहे हैं। सच्चा शिष्य वह है जो सुरत द्वारा पल पल शब्द गुरु के साथ जुड़ा रहता है और सच्चा गुरु शब्द है जो कभी पल भर के लिए भी सुरत रूपी शिष्य से दूर नहीं होता। गुरु अर्जुन देव जी इस विचार का दूसरा पहलू सामने रखते हैं। सतगुर सिख का हलत पलत सवारै, नानक सतगुर सिख को जी नाल समारै। सतगुरु शब्द रूप या आत्मिक रूप से सदा शिष्य के साथ रहता है। शिष्य भी सुरत रूप में ही सतगुरु के साथ रहता है। आप कहते हैं, सफल मूरत गुर मेरा माथै, जत कत पेखों तत तत साथै। गुर के चरण हृदय ध्याए, अंतर आत्मा समाले। शिष्य को चाहिए कि हृदय में गुरु के चरणों का ध्यान करे। शिष्य यह कार्य कैसे कर सकता है? अंतर आत्मा समाले। शिष्य को चाहिए कि गुरु के चरण अंतर में अपनी आत्मा द्वारा संभाल ले। फिर वही प्रश्न उत्पन्न होता है कि आत्मा द्वारा चरण कैसे संभाले जा सकते हैं। पहले भी कह आए हैं कि गुरु साहिब देह रूप के नहीं, शब्द रूप के स्थायी साथ का उपदेश दे रहे हैं। इसी तरह गुरु साहिब गुरु के बाहरी चरणों की ओर नहीं, आंतरिक सूक्ष्म चरणों की ओर संकेत कर रहे हैं। गुरबानी में गुरु के चरणों का कई तरह से उल्लेख हुआ है। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, उकत सियाणप सगली त्याग, संत जना की चरनी लाग। नेत्र पुनीत पेखत ही दरस, तन मस्तक चरण कमल ही परस। भाई गुरदास जी सतगुरु की चरण शरण के बारे में इस तरह लिखते हैं, चिरंकाल मानस जन्म निर्मोल पाए, सफल जन्म गुर चरण शरण कै। नासिका अमोल चरनार बिंद बासना कै, रसना अमोल गुर मंत्र सिमरन कै। हसत अमोल गुरुदेव सेव कै सफल, चरण अमोल पर दक्षिणा करण कै। यह वर्णन सतगुरु की शरण, सतगुरु के दर्शन और सतगुरु की सेवा से लेकर सतगुरु द्वारा बख्शे गुरुमंत्र के जाप तक फैला हुआ है।
इसके साथ ही गुरबानी में भी ऐसे वर्णन प्राप्त हैं। गुर के चरण हृदय वसाए, मन चिंतत सगले फल पाए। इसके साथ ही गुरु साहिब ने यह सुंदर संकेत भी किया है, नीकी राम की धुन सोए, चरण कमल अनूप स्वामी जपत साधु होए। गुरु साहिब समझा रहे हैं कि चरण कमल से भाव शब्द की ध्वनि और शब्द का प्रकाश है। गुरु अर्जुन देव जी इस विचारधारा का वर्णन करते हुए कहते हैं, चरण कमल रिद अंतर धारे, प्रगटी जोत मिले राम प्यारे, पंच सखी मिल मंगल गाया, अनहद बाणी नाद वजाया, गुर नानक तुठा मिलिया हर राय, सुख रैण विहाणी सहज सुपाए। अंदर अनहद वाणी का मधुर नाद बजना शुरू हो गया और शब्द की ज्योति प्रकट हो गई। सदगुरु की कृपा द्वारा हरि रूपी प्रियतम से मिलाप हो गया। हरि के दरबार में पहुंच चुकी दूसरी गुरमुख सखियों के साथ मिलकर आनंद के राग गाने शुरू कर दिए। इस तरह मनुष्य जन्म की रात आनंद पूर्वक व्यतीत हो गई। आप छड़ सदा रह परणै, गुर बिन अवर न जाणै कोए, कहे नानक सुनो संतो, सो सिख सन्मुख होए। आप छड़ का एक अर्थ आपा भाव का त्याग कर देना है। इसका दूसरा भाव सुरत को शब्द में लीन कर देना है। आपा भाव तब तक है जब तक शिष्य अपना अस्तित्व शरीर और मन तक सीमित समझता है। गुरु साहिब आप छड़ को गुर बिन अवर न जाने कोए के साथ जोड़ते हैं। शिष्य को चाहिए कि मन की मर्जी का त्याग करके तन मन से सतगुरु के उपदेश का पालन करे, ताकि वह सही अर्थों में सतगुरु का शिष्य बन जाए। जे को गुर ते वेमुख होवै, बिन सतगुर मुकत न पावै। पावै मुकत न होर थै कोई, पुछो विवेकिया जाए। अनेक जूनी भरम आवै, विण सतगुर मुकत न पाए। फिर मुकत पाए लाग चरणी, सतगुरु शब्द सुनाए। कहे नानक विचार देखो, विण सतगुर मुकत न पाए। अर्थात जो व्यक्ति गुरु से मुख मोड़ लेता है, जो सतगुरु की शिक्षा पर अमल नहीं करता, वह कभी मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकता। चाहे जितने विचारकों और ज्ञानियों से पूछकर देख लो, ऐसे व्यक्ति को कभी मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती।
वह चाहे अनेक योनियों और अनेक जन्मों में भटकता रहे, उसे सतगुरु के बिना मुक्ति नहीं मिल सकती। उसे जब भी मुक्ति मिलेगी, सतगुरु के चरणों की शरण में जाने से मिलेगी और मुक्ति तब ही मिलेगी जब सतगुरु उसकी सुरत को शब्द के साथ जोड़ेंगे। गुरु साहिब कहते हैं कि अच्छी तरह से विचार करके देख लो, सतगुरु के बिना मुक्ति प्राप्त होने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। जे को गुर ते वेमुख होवै, बिन सतगुर मुक्त न पावै, पावै मुक्त न होर थै कोई, पुछो विवेकिया जाए। गुरु साहिब पहले कही गई पौड़ी में जेको सिख गुर सेती सन्मुख होवै अपनी बात शुरू की थी। अब गुरु साहिब अपनी बात जेको गुरते वेमुख होवै के साथ शुरू कर रहे हैं। आप सावधान करते हैं, जिसने गुरु की तरफ से मुख मोड़ा हुआ है, जो गुरु की आवश्यकता अनुभव नहीं करता, जो मन चाहे साधन और मार्ग द्वारा प्रभु प्राप्ति की आशा रखता है, ऐसा व्यक्ति भ्रम का शिकार है। आप जोरदार शब्दों में कहते हैं कि चाहे कितने ही ब्रह्म ज्ञानियों या पूर्ण पुरुषों से पूछ कर देख लो, सभी एक आवाज में इस बात पर जोर देंगे कि पूर्ण सतगुरु के उपदेश पर चले बिना मुक्ति प्राप्त करने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। आप फरमाते हैं, तुर खसमै का हुक्म पया विण सतगुर चेतिया ना जाए, कहो नानक प्रभ यह जनाई, बिन गुर मुक्त न पाइए भाई। गुरु नानक साहिब का कथन है, बिन सतगुर किनै न पायो, बिन सतगुर किनै न पाया, सतगुर विच आप रखियोन कर प्रगट आख सुनाया। गुरु अर्जुन देव जी फरमाते हैं, सासत बेद सिमरत सब सोधे, सब एका बात पुकारी, बिन गुर मुक्त न कोऊ पावै, मन वेखो कर बिचारी। अनेक जूनी भरम आवै, विण सतगुर मुक्त न पाए, फिर मुक्त पाए लाग चरणी, सतगुरु शब्द सुनाए, कह नानक विचार देखो, विण सतगुर मुक्त न पाए। गुरु साहिब जोर देकर कहते हैं कि भले ही कोई जीव अनेक योनियों में भटक ले, यानी अनेक जन्म ले ले, वह गुरु की शरण के बिना कभी मुक्ति का सपना भी नहीं देख सकता। गुरु साहिब ने सतगुरु शब्द का प्रयोग किया है। गुरु पूर्ण होना चाहिए। गुरु नानक साहिब की वाणी है, घर दर फिर थाकी बहु तेरे, जात असंख अंत नहीं मेरे। केते मात पिता सुत धीयां, केते गुर चेले फुन हुआ, काचे गुर ते मुक्त न हुआ। केती नार वर एक समाल, गुरमुख मरण जीवन प्रभ नाल। दह दिस ढूंढ घरै मह पाया, मेल पया सतगुरु मिलाया। नम्रता और दया के पुंज सतगुरु जीव आत्मा की दशा को अपने ऊपर घटाते हुए उपदेश देते हैं। अनेक योनियों में अनेक माता पिता, बेटे बेटियां ही नहीं, गुरु और शिष्य का जन्म भी हुआ, परंतु अधूरे गुरु के कारण मुक्ति प्राप्त न हो सकी। मैं प्रभु को ढूंढता हुआ थक गया। मेल पया सतगुरु मिलाया। जब पूर्ण सतगुरु का मिलाप हो गया तो बाहरी भटकन समाप्त हो गई और करै मह पाया, अर्थात अंदर से ही प्रभु के साथ मिलाप हो गया। पूर्ण सतगुरु ने किस तरह से मिलाप करवाया? सतगुरु शब्द सुनाए। सतगुरु ने अनंत काल से शब्द से बिछड़ी हुई आत्मा को फिर से शब्द के साथ जोड़ दिया और शब्द ने उसे अपने में समाकर प्रभु में समा दिया। गुरु नानक साहिब फरमाते हैं, नदर करै जे आपणी ता नदरी सतगुर पाया, ए जियो बहुते जन्म भरमिया ता सतगुर शब्द सुनाया। सतगुर जेवड़ दाता को नहीं, सब सुनियो लोक सबाया। सतगुर मिलिए सच पाया, जिनी विचों आप गवाया, जिन सच्चो सच बुझाया। सतगुर शब्द सुनाया। अनंत काल से अनेक योनियों में भटक रहे जीव का प्रभु की कृपा द्वारा सतगुरु से मिलाप हो गया। सतगुरु ने दया करके उसकी सुरत को शब्द के साथ जोड़ दिया। इस तरह अहंकार का नाश हो गया और प्रभु के साथ मिलाप हो गया।